बांग्लादेश से रायन चक्रवर्ती सांडिल गोत्रीय ब्राह्मण हैं, इनका प्रश्न है शव दहन से संबंधित और बहुत ही श्रेष्ठ प्रश्न है, सुनिएगा। दाह कर्म करने के समय शव का सिर कौन सी दिशा में रखना चाहिए? गरुड़ पुराण और वराह पुराण में दक्षिण दिशा लिखा है, लेकिन यहाँ सिर्फ सामवेदी ब्राह्मण को ही दक्षिण दिशा में मुख करके दाह किया जाता है और बाकी लोगों का उत्तर दिशा में मुख करके दाह किया जाता है। तो शास्त्र में उत्तर दिशा पर शव का सिर रख करके दाह करने की कोई विधि है? अगर है तो कहां पर है, कृपया बतलाएं। देखिए, प्रश्न तो आप समझ ही गए होंगे। पूछ रहे हैं कि किधर शव का सिर करके उसको जलाया जाए, ये मुख्य प्रश्न है, ये तो आपके समझ में ही आ गया होगा। शव दहन से पूर्व और शव दहन काल में शव की स्थिति में दो दो विकल्प शास्त्रों में हैं। सबसे पहले आपका जो प्रश्न है कि क्या उत्तर को सिर करके जो है व्यक्ति का दहन हो सकता है, शव का दहन हो सकता है, ये बतलाएं ये कहाँ पर है। तो पहले इसको सुन लीजिएगा, फिर व्याख्या सुनिए। आदि पुराण में ये ऋषियों का वचन है। देखिए, ये मैं अंत्यकर्म श्राद्ध प्रकाश से बोल रहे हैं। अधोमुखो दक्षिणादिक चरणस्तु पुमानिति स्वगोत्रजैः गृहीत्वा तु चितामारोप्यते शवः उत्तान देहा नारी तु सपिंडैरपि बंधुभिः। ये है, कह रहे हैं अधोमुखो, ऐसा शास्त्रों में आया है। पारस्कर गृह सूत्र में भी जो है हरिहर मिश्र के द्वारा और गदाधर जी के द्वारा ये प्रतिपादित है, ऐसा लिखा गया है कि यदि पुरुष का दहन किया जाए तो पुरुष को अधोमुख उल्टा लिटाना चाहिए। ये भी विधि है हमारे यहाँ शास्त्रों में। पर आजकल तो सभी को जो है सीधा ही लिटा करके, सीधा ही शव किसी का भी हो, पुरुष का शव हो या स्त्री का शव हो, सभी को सीधा ही लिटा करके दहन होता है। लेकिन लिखा है पुरुष को उल्टा लिटाए, वो स्त्री को उत्तान। अधोमुखो दक्षिणादिक चरणस्तु, अधोमुख हो और दक्षिण दिशा में चरण हो, तो जब दक्षिण दिशा में चरण होंगे तो उत्तर में सिर हो गया कि नहीं? आप पूछ रहे थे कि उत्तर में सिर करके क्या दहन का कोई विधान है, तो पुरुष को अधोमुख और उत्तर की ओर सिर करके दक्षिण की ओर पैर करके, दक्षिण दिक चरणस्तु पुमान इति, ऐसा पुमान यानी पुरुष के साथ ऐसा किया जाए, पुरुष शव के साथ। कौन करे? स्वगोत्र जयी ही, उनके गोत्र में उत्पन्न लोगों के द्वारा शव का दहन इस प्रकार किया जाना चाहिए। गृहीत्वा तो चितामारोप्यते शवः, और उनके बंधु बांधव शव को उठा करके दक्षिण की ओर पैर करते हुए उत्तर की ओर सिर करते हुए उल्टा लिटा करके उसका दहन करे। और उत्तान देहा तो नारी तु सपिंडई अपि बंधु भी, और सपिंडई बंधु भी, सपिंडी बंधुओं के द्वारा अगर जो नारी का शव है तो उत्तान देह है, तो उसको सीधा लिटा करके दहन करना चाहिए। सीधा किधर? वही दक्षिण दिशा में चरण और उत्तर दिशा में सिर लिटा करके उसका दहन करे। ये जो है आपके प्रश्न का उत्तर है। मूल रूप से आप बात ये समझिए, इससे संबंधित कुछ और बातें कि मृत्यु के बाद दो विकल्प हैं कि मृत्यु के बाद शव को कैसा लिटाया जाए। किसी व्यक्ति का देहांत हो गया तो सामान्य रूप से तो हम जो है पूर्व में सिर करके शयन करते हैं या दक्षिण दिशा में सिर करके शयन करते हैं, परंतु किसी व्यक्ति का देहांत होने के बाद शव कैसे लिटाया जाए, इसके दो विकल्प हैं और चिता पर रखने के भी दो विकल्प हैं। तो एक विकल्प जो है वो जैसा आपने कहा है सामवेदियों के लिए, तो वो सामवेदियों के लिए यहाँ शास्त्रों में भी मान्य है। देखिए दोनों विकल्प। प्राक शीर्षम उदक शीर्षम वा भूमौ निवेशये, मृत्यु के बाद पूर्व की ओर सिर करके अथवा उत्तर की ओर सिर करके उसको लिटा देना चाहिए। प्राक शीर्षम और उदक शीर्षम, पूर्व की ओर सिर करके या उत्तर की ओर सिर करके लिटा देना चाहिए। कुत्र भूमौ निवेशयेत, भूमि पर। तो लिखा हुआ है गाय के गोबर से भूमि लीप करके उसमें कुशा बिछा करके तब सबका उस पर जो है निधापन होना चाहिए। ये हरिहर भाष्य में लिखा हुआ है पारस्कर गृह सूत्र में। और दूसरा वचन है ततो नीत्वा श्मशानेषु स्थापये दुत्तरा मुखम, और उसके बाद में ये जो है ये भी परंपरा है कि उसको दक्षिण की ओर सिर करके, दक्षिण की ओर चरण करके भी लिटा देते हैं। तो दक्षिण की ओर सिर करके या उस पूर्व की ओर सिर करके या जो है उत्तर की ओर सिर करके, तभी तो दक्षिण में चरण होंगे। ये जो है ये भी है। ततो नीत्वा श्मशानेषु स्थापयेद उत्तरामुखम, फिर जो है श्मशान में ले जा करके उत्तर की ओर मुख यानी सिर करके दक्षिण की ओर पैर करके उसको लिटा देना चाहिए। ये लिख रहे हैं अंत्यक्रम श्राद्ध प्रकाश में। किंतु यह वचन जो है वो दक्षिण शिरसम कृत्वा सचैलम तो शवम तथा, दक्षिण की ओर सिर करके सचैल शव का स्नपन करके इसको रखे, ये जो परंपरा है यह नियम केवल सामवेदियों के लिए है। सामवेदी दक्षिण की ओर सिर करके शव का रखें और बाकी के लोग जो है दक्षिण में चरण करके रखें, यूं समझ लीजिएगा। और ये नियम जो है श्राद्ध तत्व में कहते हैं सामे तरेशाम उत्तर शिरत्वम, सामवेद से इतर लोग हैं, यानी जो इतर माने अलग, जो सामवेद नहीं है जिनका, ऐसे अथर्ववेदी, ऋग्वेदी या जो यजुर्वेदी हैं, वे लोग जो है उत्तर में सिर सबका करें और दक्षिण में सबका पैर करें। ये नियम तो यहाँ है, परंतु यहाँ लिखा हुआ है फिर आगे शवदाह के समय पर चिता पर कैसे रखा जाए, तो भू प्रदेशे शुचौ देशे पश्चाच्चित्यादि लक्षणे तत्रोत्तानम निपात्यैनम दक्षिणा शिरसम मुखे। छंदोग परिशिष्ट में कात्यायन का मत है ये, इन्होंने लिखा हुआ है कि ततो भू प्रदेशे शुचौ देशे, ऐसी भूमि पर जो शुद्ध हो वहां, और नहीं शुद्ध हो तो वहां जो है उसको शुद्ध कर लिया जाए, जल आदि से गोबर आदि से लीप करके चिता भूमि पर भी उसको लीप करके ही रखना चाहिए, ये भी विधान है। शुद्ध लक्षण युक्त चिता बना करके तत्रोत्तानम निपात्यैनम, उस पर उत्तान सीधा ही लिटावे, कैसा, दक्षिणा शिरसम मुखे, दक्षिण की ओर सिर करके, दक्षिणा शिरसम मुखे, तो उसको दक्षिण की ओर सिर करके ही लिटाना चाहिए। कहाँ? चिता पर। देखिए, तो चिता पर लिटाने के दो नियम हो गए, दक्षिण की ओर सिर करके अथवा उत्तर की ओर सिर करके। दक्षिणादिक चरणस्तु, आगे अभी जो वचन बताया, दक्षिण की ओर चरण करके या दक्षिण की ओर सिर करके, तो ये नियम है। ये नियम जो है दोनों के लिए है। सामान्य रूप से वो नियम जो है मृत्यु के समय पर कैसे लिटाया जाए बाद में, वो तो सामवेदियों के लिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ था, पर दाह के समय पे ये दोनों नियम है, तो अब कौन सा लिया किया जाए। कहीं कहीं तो जैसे यहाँ जो परंपरा में, हम लोगों की परंपरा में जो भी है यहाँ, तो वो दक्षिण की ओर जो है सिर करते हैं, उत्तर की ओर पैर करते हैं, ऐसे करके करते हैं। पर दोनों ही विधान है कि उत्तर की ओर जो है सिर भी कर सकते हैं, उत्तर की ओर पैर भी कर सकते हैं। ये आदि पुराण और ये जो है छंदोग परिशिष्ट में इस तरीके के दोनों मत हैं। तो अब क्या किया जाए, कौन सा सही है? तो जहां दोनों आर्ष वचन होते हैं, यानी कहीं कहीं दोनों ही ऋषियों के मत हैं, तो उसको यदि कोई शाखा का वचन है तो लिख दिया जाता भाई ये इस शाखा से संबंधित है तो ये ऋग्वेदी ऐसा करें, यजुर्वेदी ऐसा करें। यदि कोई स्मृतियों में जो किसी भी विशेष शाखा से संबंधित नहीं है, गृह्य सूत्र में ऐसा नहीं लिखा है, तो ऋषियों का दोनों वचन होता है तो तुल्य बल विरोध हो जाता है। दोनों ऋषियों का जो है मत है, और ऋषि कोई को बड़ छोट कहता अपराधु, किसी ऋषि को छोटा और किसी को बड़ा कहना तो ठीक नहीं है। तो अब क्या लिखा हुआ है कि तुल्य बल विरोधे विकल्प, धर्मशास्त्र में ऐसा होता, तुल्य बल विरोध हो, दोनों ऋषियों के मत हो, तो आप कौन सा भी कर सकते हैं, आप जो है स्वतंत्र हैं। तो भाई हम तो कभी ये करेंगे, कभी ये करेंगे, कभी कोई कर लें, ऐसा हो सकता है कि आज ऐसा कर लिया, कल वैसा कर लिया, कहीं ऐसा कर लिया, बोले नहीं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। फिर ये जो है अपनी शिष्ट परंपरा, जिस क्षेत्र में, जिस स्थान पर, जिस कुल में जैसा होता हो फिर वैसा करे, क्योंकि दोनों ही शास्त्रीय हैं। यदि एक शास्त्रीय हो एक अशास्त्रीय हो, फिर कोई कहे कि नहीं हमारे यहाँ की परंपरा है, हम ऐसा ही करते हैं, तो वो परंपरा में आप फिर स्वतंत्र नहीं हैं। परंपरा कोई न कोई किसी न किसी शास्त्र से संबंधित होनी चाहिए। और यदि कोई वचन, कोई भी बात शास्त्र से अविरुद्ध है, शास्त्र उसका विरोध नहीं करता है, लेकिन आपके यहाँ, आपके कुल में, आपके देश में, आपके गांव में कुछ ऐसा विधान भी होता है जो शास्त्र से विरोध नहीं रखता, लेकिन शास्त्र में लिखा भी नहीं है, तब भी वो करे। खास रूप से विवाह में और श्मशान में ये जो है ग्राम वचन की विधि को अवश्य ही करना चाहिए। इस जगह पर भगवान पारस्कर का ये जो सूत्र है कि विवाह श्मशानयोः ग्रामम प्रविशतात्, ये जो विवाह में और शमशान में जो ग्राम वचनंच कुर्युः, एक सूत्र ये भी है गांव के वचन में। बोले गांव क्या है? ग्राम शब्देन वृद्ध स्त्रियः, ये जो है वृद्धा स्त्रिया, वृद्ध स्त्रियां ये जो है बड़ी पुरानी बूढ़ी जो स्त्रियां हैं, वे अपने परंपरा का बहुत ध्यान रखती हैं। उनके कुल में जैसा होता हो वे जैसा कहें तो शास्त्र से अविरुद्ध होने पर उस कार्य को भी करें। तो जिस देश में जिस जगह पर जौन सी जो परंपरा चल रही है उसी प्रकार करे। कि मृत्यु के बाद वे किधर लिटाते हैं, तो मृत्यु के बाद लिटाने के तीन क्रम है, दक्षिण में सिर करके, उत्तर में सिर करके या पूर्व में सिर करके, तो उस तरीके से लिटाया जाए। चिता पर लिटाने के भी दो क्रम है, उत्तर में सिर करके या दक्षिण में सिर करके, दोनों ही शास्त्रीय हैं, कैसे भी उसको लिटाया जा सकता है। परंतु वो जो एक नियम था वो सामवेदियों के लिए ही था, वो अपना स्पष्ट था ही। दूसरी बात ये भी है, शास्त्र में कुछ बात और बतला देते हैं, दो एक बात जो आपके बहुत काम के लिए होगी। चिता में जो तुलसी का काष्ठ अवश्य डालना चाहिए। लोगों को भ्रम रहता है कि भाई तुलसी है हम कैसे जलाएंगे, और शव तो अपवित्र है, तुलसी परम पवित्र है, उस काष्ठ को कैसे रखा जाए। तो देखिए स्कंद पुराण का वचन है, आप देख सकते हैं कि तुलसी काष्ठ दग्धस्य न तस्य पुनरावृत्ति ही, इतना फल लिखा। यदि तुलसी काष्ठ से किसी व्यक्ति को जलाया जाए तो उसकी फिर पुनरावृत्ति नहीं होती, वो भगवान के धाम के लिए जाता है। यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम, जो गीतोपनिषद में भगवान ने कहा है कि जहाँ जा कर के फिर जो है जीव पुनरावृत्त नहीं होता, लौटता नहीं है, वो मेरा दिव्य धाम है, उसके लिए चला जाता है। परंतु कहीं कहीं परंपरा ऐसी भी कर रखी है लोगों ने कि वे वो जो है शव के वस्त्रों को उतारते जाते हैं, वो ऊपर जो है लकड़ी, काष्ठ, कंडे आदि रखते जाते हैं और इधर से वस्त्र उतारते जाते हैं, अर्थात उसको नग्न करके जलाते हैं। उनका मानना है कि नग्न ही जीव आता है और नग्न ही जाता है, परंतु ऐसा नहीं होना चाहिए। लिख रहे हैं देखिए, प्रचेता का वचन है, प्रचेता स्मृति का, न नग्न दहे नग्न देहम दहे नैव ही, नग्न देहम दहे नैव, नग्न देह को नहीं जलाना चाहिए, अर्थात वस्त्र पहन करके ही जलाना चाहिए। और किसी माता का शव है और वो यदि सौभाग्यवती अवस्था में जा रही हैं तो उनके साथ पूरा उनको श्रृंगार करके और विधिवत उनको जलाने का शास्त्र में विधान है। यदि कोई माता सती होती थी पहले, तो सती अवस्था में भी उसको वैधव्य तो होता ही नहीं है, उसका श्रृंगार सदा साथ सुहाग रहता है, तो पूरा 16 श्रृंगार करके और फिर वो जो है चिता पे जो अन्वारोहण करती हैं, ये भी शास्त्र का विधान है।
ये उस समय शिरः स्थाने प्रदापयेत, अग्नि हमेशा सिर पर ही लगाना चाहिए। अगर उत्तर में सिर किया है तो उत्तर में, और दक्षिण में सिर किया है तो दक्षिण में ही अग्नि का जो है प्रारंभ करना चाहिए। शव की हमेशा 7 परिक्रमा लगती हैं। शव पर भी लोग उनके जो है वंशज हैं, जो अनुयायी लोग हैं, वे भी उनकी जो है शव की परिक्रमा लगाते हैं। तो शव की लोग पूछते हैं भाई शव की कितनी परिक्रमा लगानी चाहिए, तो शव की 7 परिक्रमा लगती हैं। देखे, गच्छेत प्रदक्षिणा सप्त समिद भी सप्त भी सह, 7 वो जो मुख्य जो मुखाग्नि लगाने वाला होता है वो 7 समिधाओं को लेकर के और परिक्रमा लगाता है और समिधा का प्रक्षेप चिताग्नि में करता है। ये तो सबकी परिक्रमा 7 लगाई जाती हैं। और भी विधि विधान पूर्वक ये और्ध्वदैहिक कर्म को करना चाहिए, क्योंकि शास्त्र में बतलाया गया है कि पुत्र के 3 कर्तव्य होते हैं। देवी भागवत में लिखा है कि जीवतो वाक्य करणात्, जब तक माता पिता जीवित रहें तब तक उनकी आज्ञा का पालन करना एक कार्य, जीवतो वाक्य करणात्। और क्षयाए भूरि भोजनात्, और जब उनका जो है देह त्याग हो जाए, स्वर्गारोहण हो जाए, तो उनके मृत्यु के बाद शयाह पर भूरि भोजनात्, खूब शास्त्र की विधि पूर्वक अपने जो है पूरे शक्ति सामर्थ्य लगा करके वित्त साठ्य का परिवर्जन करते हुए और और्ध्वदैहिक कर्म को शास्त्रीय विधि से यथोचित करे। क्षया है भूरि भोजना, ये दूसरी बात। और तीसरी बात है गयायाम पिंड दानाच, गया में जाकर के, गया तीर्थ में जाकर के विधिवत बाद में उनका पिण्ड दान करे विधिवत। जो जब उनको जो है उनका वार्षिक श्राद्ध हो जाए, एकोद्देश्य श्राद्ध हो जाए और वो पितर कोटि में पहुंच जाए, तो लगभग तीसरी वर्ष गया में जाना चाहिए। मृत्यु के तुरंत बाद गया में नहीं जाना चाहिए, लगभग तीसरी वर्ष में गया में जाए, और आगे भी कभी भी जाए और कई बार भी जा सकते हैं। और गया श्राद्ध के बाद भी जो है घर पर कोई श्राद्ध आदि का जो है निषेध नहीं है, ब्राह्मण भोजनात्मक तर्पण आदि ये सब हो सकता है, करे। तो 3 कार्य बताए, जीवतो वाक्य करणात्, क्षयाहे भूरि भोजनात् और गयायाम पिंड दानाच त्रिभी पुत्र से पुत्रता। ये 3 कार्य करता है तभी वो व्यक्ति पुत्र कहलाने योग्य है, नहीं तो वो जो है पुत्र नहीं है, वो तो ऐसा ही है, क्या है वो सब समझ जाइएगा। इसलिए ये 3 कार्य व्यक्ति को अवश्य ही करना चाहिए। तो वे धन्य हैं जिनके माता पिता जीवित हैं और उनकी आज्ञा में वे तत्पर हैं।
उत्तम पुत्र वही है जो पिता की आज्ञा का पालन पिता के कहने से पहले ही कर देवे, और मध्यम जो मध्यम वो है जो कहने पर करे, और अधम वो है बार बार कहने पर करे, पर कर तो देता है, तो उसको भी पुत्र कहा गया, चलो बार बार कहने पर कर देता है। और वो तो जो है कई बार कहने पर भी जो कार्य पिता का कुछ भी कार्य नहीं करता है, वो जो पिता कहते रहते हैं वो कुछ मानता नहीं है, तो वो पुत्र नहीं, वो तो मलमूत्र है, ऐसा भागवत जी में कहा गया है। इसलिए आप सतपुत्र बने, अपने माता पिता की जो है विधिवत पूजन करें। माता पिता का पूजन यही है, उनकी आज्ञा का परिपालन, और वैसे भी जो है उनको संतुष्ट करें। बाद में और दैहिक कर्म को भी विधिवत संपादन करें, ऐसा शास्त्र का मंतव्य है। हर हर महादेव।